दोस्तों ध्यान से देखिएगा जरा, मैं आपके सामने क्वेश्चन ड्राफ्ट कर रहा हूँ। एवरीबॉडी एक बार यस नो बोल दो, हो ना यहाँ पे एवरीबॉडी? हाँ, और बहुत है, बहुत है, बहुत सारे हैं। चलो तो ध्यान से सोच, सोचिएगा, ठीक है, फोकस करना जो मैं आपको बता रहा हूँ। एक छोटा सा एक क्वेश्चन दे रहा हूँ मैं आपको शेयर्स का, और एक ऐसे एक बच्चे ने क्लास में पूछा था तो मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए मुझे, ठीक है। तो एक सिंपल सा क्वेश्चन, प्लीज अपने पेन्स का और अपने रजिस्टर का यूज मत करना, सिर्फ अपने दिमाग का यूज करना, सिर्फ दिमाग, ठीक है, क्योंकि मैं आप लोगों का दिमाग शार्प करना चाहता हूँ बेटा, मतलब प्लीज, ठीक है, समझो। कहाँ गई भाई दीक्षा, कहाँ गई? पुरानी तो है, दूसरी वाली गायब हो गई, ठीक है। तीन चार तीन, दो सौ shares, tick tick cross, forfeit हो गया, डेढ़ सौ री इशू हो रहे हैं at the rate rupees eight, ठीक है। डीएम करना है तो डीएम कर देना मुझे आंसर। आपको बताना है कैपिटल रिजर्व में कितना अमाउंट आएगा। This should be done in ten seconds. Capital reserve में कितना आएगा? आपकी स्क्रीन पे क्वेश्चन है, आपको बताना है कैपिटल रिजर्व में कितना आएगा। ऐसे एक वार्म अप टाइप का क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको। आंसर आना स्टार्ट हो जाना चाहिए था बेटा। कैपिटल रिजर्व में कितना आना है? बिना पेन के और कोई एंट्रीज नहीं, कोई कुछ नहीं, बस कॉन्सेप्ट लगाओ, दिमाग लगाओ बस। कैपिटल रिजर्व में कितना आना है दोस्तों? अब तक आंसर आ जाना चाहिए था, अभी तक किसी का भी नहीं आया है, कोई डीएम्स भी नहीं आए हैं। सवाल है कि कैपिटल रिजर्व में कितना आएगा?
सौम्या सही जवाब, आशी सही जवाब, पलक गलत जवाब, ग्रेशु सही जवाब, कृषिका गलत जवाब, स्वामी गलत जवाब। कैपिटल रिजर्व में कितना आएगा? प्लीज पेन वगैरह का यूज मत करिएगा, अगर बिल्कुल ही नहीं हिल रहा है क्वेश्चन तो आप लोग अपने पेन्स वगैरह का यूज कर सकते हैं। अ, दीक्षा सही जवाब, दीक्षा कुबानी सही जवाब, दीक्षा, अ, गौर वाले बेटा आपको इसमें बताना है, क्वेश्चन है आपके सामने, आपको बताना है कैपिटल रिजर्व में कितना आएगा। दिमाग लगाओ बेटा। दीक्षा कुबानी आपका सही जवाब है एकदम। और, और, और जवाब है भाई, और जवाब चाहिए मुझे। निशांत, जानवी, शिवेन, आंसर दो भाई। पलक सही जवाब, अ, तेजस्वी, देव्यांशी, आयुष्मान, ऋषा, शाबाश बेटा। आंसर सवाल है कि कैपिटल रिजर्व में कितना आएगा। तेजस्वी सही जवाब, कृषिका सही जवाब। और कृषिका जो आपने पहले 1200 लिखा था ना, वो भी गलत जवाब था, मतलब उसके हिसाब से भी 1100 होना चाहिए था जो आपने पहले 1200 लिखा था, मतलब उस लॉजिक के हिसाब से that should have been 1100, ठीक है, but still that was obviously wrong answer. This what you wrote is the right answer. Tejasvi सही जवाब आपका, दिव्यांशी सही जवाब आपका। नाइस यार, इस बैच में काफी बच्चों ने सही जवाब दिए और अच्छा लगा कि आप लोगों ने थोड़ा सा, आप लोगों ने अच्छा जवाब दिया, नाइस। ठीक है, आओ जरा मैं आपको बताता हूँ, बहुत सिंपल सा है, बहुत सिंपल सा है, दिमाग में सॉल्व करवाता हूँ, ठीक है। जो जो बच्चों का नहीं आया है वो प्लीज मुझे आंसर करिएगा, ठीक है। ग्रेशु यार अभी तक आ गया, आ गया, आ गया, ग्रेशु का आ गया, सॉरी ग्रेशु, ठीक है। अ, दोस्तों जवाब देना मुझे, ठीक है। कितने शेयर्स जितनों का आंसर नहीं आया है बच्चे वो जवाब देंगे, ठीक है। अ, डीएम मत करना, अ, रिप्लाई टू एवरीवन कर सकते हो आप लोग चाहे तो। अ, सवाल ये है मेरा कि कितने शेयर्स री इशू हो रहे हैं, कितने शेयर्स री इशू हो रहे हैं, सब आपको दिमाग में सोचना है, ये सब आपको 10 सेकंड में सोचना है, ठीक है। बताओ भाई कितने शेयर्स री इशू हो रहे हैं। स्वामी है क्या बस इसका जवाब नहीं आया, ठीक है, अच्छा है कुछ बच्चे हैं, 150। कितने के री इशू हो रहे हैं, कितने के री इशू हो रहे हैं, आठ का रीइश्यू हो रहा है। कौन गायब हो गया भाई? तो जो भी आ जाएगा, दीक्षा गई। ठीक है, आठ का रीइश्यू हो रहा है। तो कितने रुपए मैं यूज़ कर रहा हूँ? मतलब कितने रुपए मैं यूज़ कर रहा हूँ? अगर आठ का रीइश्यू हो रहा है तो फोर फीचर के कितने पैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ? आपको इस तरीके से सोचना है, ठीक है? बताओ बताओ, जवाब दो बेटा। आपको कितने रुपए मैं यूज़ कर रहा हूँ? अगर दस रुपए का शेयर, अगर दस रुपए का शेयर मैं आठ रुपए में रीइश्यू कर रहा हूँ तो मैं कितने रुपए यूज़ कर रहा हूँ? दो रुपए यूज़ कर रहा हूँ। जल्दी जवाब देते हैं, मैं दो रुपए यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है? तो एक बात बताओ, कुल मिला के मैंने यूज़ कितना किया है? वन फिफ्टी इंटू टू, ठीक है? ये सब मेरे दिमाग में चल रहा है। अच्छा एक बात बताओ, 200 शेयर्स के 200, दीक्षा सही जवाब, वेरी गुड। 200 शेयर्स के आपके पास फोर फीचर के टाइम पर कितने रुपए आए थे? जल्दी बताओ। 200 शेयर्स के आपके पास फोर फीचर में कितने आए थे? 200 इंटू what? Four feature के टाइम पर कितने रुपए आए हैं दोस्तों? एवरीबॉडी प्लीज़। सात। अबे तेजस्वी तुम्हारा तो सही था, ठीक है, 200 इंटू सात, बहुत बढ़िया। 200 शेयर्स के अगर 200 इंटू सात आए थे तो 150 शेयर्स के कितना इंटू सात आएगा? 200 शेयर्स के अगर 200 इंटू सात आए थे तो 150 शेयर्स के कितने आए होंगे? कितना इंटू सात? मतलब ये ये ब्लैंक जो है वो वो बताना है आपको। 200 शेयर्स के अगर आपको 200 इंटू सात मिले हैं तो 150 इश्यू हो रहे हैं ना, तो 150 शेयर्स के कितने आए होंगे? कितना इंटू सात? बताओ बे, नेटवर्क तो नहीं गायब हो गया? वो आवाज आ रही है सबको? आ रही है ना? हाँ, तो जवाब तो दो। ठीक है, ठीक है, जवाब तो दो। 200 शेयर्स के अगर 200 इंटू सात हैं तो 150 शेयर्स के कितने होंगे बेटा? ऑब्वियसली 150 इंटू सात तो शान था, ठीक है। तो 150 इंटू सात में से 150 इंटू दो माइनस हुआ तो बचा मेरे पास 150 इंटू पांच, मतलब कि 750 रुपए। बहुत आसान था, बहुत आसान था ये क्वेश्चन, ठीक है। I am very sure बच्चों ने भी ऐसे ही करा है। बच्चों ने ये क्या क्या सोचा कि भैया सात रुपए आए थे जिसमें से दो रुपए यूटिलाइज हो रहे हैं तो कितने रुपए बच गए? पांच रुपए बच गए। कितने शेयर री इशू हो रहे हैं? डेढ़ सौ, डेढ़ सौ इंटू पांच, काम खत्म। मैं आपको सीधा ऐसे ही बता सकता था, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा और सिस्टमेटिकली बता रहा था। तो ये सारी चीजें आपको।
ये सारी चीजें आपको सोचनी थी दस सेकंड में। कुछ बच्चों ने सोचा भी है, आ, कोई बात नहीं, जो नहीं सोच पाए कोई बात नहीं, ठीक है। तो बिलीव इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। कल वाले बैच में भी सेम ही क्वेश्चन हुआ था, ठीक है, सेम ही तरीका तरीके से मैंने बताया था बच्चों को, और आज वाले बैच में भी सेम ही क्वेश्चन हुआ, ठीक है। तो मेरे क्वेश्चंस क्लास में ऑनलाइन ऑफलाइन हर जगह सेम ही रहते हैं दोस्तों। एजिलिटी आपको लानी पड़ेगी, ठीक है। I am happy with most of the students who were correct, but still I want all the students to be correct, ठीक है। My target is to get at least 37, 38 to all the students, और उसके लिए हम दोनों को मेहनत करनी पड़ेगी। मैं तो मेहनत कर ही रहा हूँ, साथ में आपको भी, आप भी मेहनत कर रहे हैं वैसे, बट स्टिल जो नहीं कर रहा, ओके फाइन कूल। तो बस ये एक छोटा सा क्वेश्चन था जो मुझे आपके सामने रखना था। आइए दोस्तों, अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये वाले पेपर मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। तो ये है पेपर नंबर वन, कुल मिला के एक मिनट एक मिनट, अरे आजा, ओके। तो ये है बेटा मेरे सामने पेपर नंबर वन, और पेपर नंबर वन है ये मेरा। आ, तो ये मैं आप लोगों के साथ आज डिस्कस करूंगा, पेपर नंबर वन ही डिस्कस हो पाएगा, और फिर कुल मिला के तीन पेपर्स हैं। तो ये पेपर क्या करूंगा मैं आपको घर के लिए दे दूंगा, बाकी बचे हुए दो पेपर्स, ठीक है। तो अभी मेरे साथ चलना, जैसा बिल्कुल नेहा करवाती है बिल्कुल वैसे ही मैं भी करवा रहा हूँ। Question number thirty one, thirty two, thirty three करिए और डन लिखिए। Thirty one, thirty two, thirty three करिए और डन लिखिए। रजिस्टर्स में जल्दी जल्दी, थर्टी वन का ये आंसर, थर्टी टू का ये आंसर, थर्टी थ्री का ये आंसर, जल्दी से दोस्तों। आज आपको पता चलेगा ये जो पेपर करने की इंपॉर्टेंस क्या होती है। जल्दी करिए बेटा, शाबाश। तो कृषिका बेटा, अब मतलब मैं आपका जो बैच है वो परमानेंटली ऑनलाइन ही कर दूं? शायद आप अभी दूसरे ग्रुप में हो इसलिए पूछ रहा हूँ। ठीक है बेटा, करिए दोस्तों, thirty one, thirty two, thirty three, I am just giving you a minute. Ananya, जो कल हुआ था बेटा वही सब होना है इसमें, तो आप देख लो, अगर मतलब कल वाला ही असाइनमेंट है तो आपको क्या दोबारा करना है, मतलब आप देख लो, अगर आपको दोबारा करना है दोबारा कर लो।
Very good Palak. चलो चलो, अब तो हो जाना चाहिए बेटा। तीन क्वेश्चन बहुत सिंपल से है। स्क्रीन पे तीन क्वेश्चन है, बहुत सिंपल। Thirty one, thirty two, thirty three, everybody. कम से कम पंद्रह डन तो मिल जाए मुझे, फिर मैं बताता हूँ आपको इनके आंसर्स। Thirty one, thirty two, thirty three, बहुत आसान है। ठीक है पलक, सौम्या, जानवी, ठीक है, और बताओ भाई, और बताओ। जानवी, खुशी को भी आइडिया बेटा? क्या है तुम्हारी फ्रेंड है यार, उसके बाद चल कोई नहीं। Thirty one, thirty two, thirty three, done. Come on बच्चों, जल्दी करो, बहुत सिंपल है यार, जल्दी। स्वामी, ग्रेशु, दीक्षा, आयुष्मान, आशी, प्रगति, जल्दी खत्म करो बेटा। ऋषिका, आयुष्मान, आशी, ठीक है, ओके फाइन, स्टार्ट करते हैं। ओके स्टार्ट करते हैं जरा। स्वामी आपका हो गया बेटा? बाकी सबका तो डन आ ही गया। तेजस्वी, चलो ठीक है, अपने आप को मार्क्स देना और बताना मुझे कि कितना, कितने आपके सही थे, ठीक है। दस में से देखते हैं कितने क्वेश्चन सही होते हैं आपके, ठीक है। Okay, question number thirty one, which of the following is not a subhead under non-current assets? Answer is A, trade receivables. उसके बाद अगला पॉइंट है calculate the other income when the following data is available. और ये बहुत मजेदार क्वेश्चन है दोस्तों, सुनिए। इनकम्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है सेल्स और एक होता है अदर इनकम, ठीक है। सेल्स के लिए आप एस लिखेंगे, अदर इनकम के लिए आप ओ लिखेंगे। थोड़ा जल्दी जल्दी रिप्लाई करना, ठीक है। और इस क्वेश्चन के बाद आपको पता चलेगा कि रिवीजन की क्या, मतलब ये जो टेस्ट की क्या इंपॉर्टेंस है। और तकरीबन दस से बारह टेस्ट मुझे क्लास में ऐसे ही लेने हैं आपके, तभी आप लोग एकदम मतलब रिदम में आ पाओगे, ठीक है। आपको बताना है क्या ये सेल है कि नहीं है, ठीक है, मतलब सेल है कि अदर इनकम है। सेल्स, जल्दी बताइए, एस है या ओ है, सेल्स है कि अदर इनकम है? सेल्स, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही जवाब। सेल ऑफ स्क्रैप, सेल या अदर इनकम, सेल या other income, sale of scrap.
बताओ बताओ बताओ। कितने कह रहे अदर इनकम? सेल वाले तो मुझे दिख गए, अदर इनकम वाले कौन कौन है? अदर इनकम वाले ओ लिख दो बस, अदर इनकम वाले ओ लिख दो। है काफी बच्चे हैं अदर इनकम वाले भी, अभी तक तीन चार ही आए हैं बस। अच्छा काफी हैं, काफी हैं, काफी, ठीक है। आओ जरा इसका ये बताता हूँ मैं है क्या, ध्यान से समझना। आपको पता है सेल ऑफ स्क्रैप आपको क्या लगा होगा, ये जो जिन बच्चों ने अदर इनकम लिखा है उन्होंने सोचा होगा कि यार जैसे हमारे दिवाली में क्या होता है कि घर से हम लोग पुराने आइटम्स को बेच देते हैं, जैसे पुराना गीजर रखा हुआ है, पुराना कूलर रखा हुआ है, पुराना कुछ ऐसा इलेक्ट्रॉनिक आइटम रखा हुआ है, तो हम लोग उसको बेच देते हैं, तो वो हम कबाड़ी वाले भैया को बेचते हैं, तो that is sale of scrap. यही लगा है आप लोगों को बेटा कि हाँ यार हमने अपना स्क्रैप पुराना माल कबाड़ हमने हम बेच दिया तो उसके कारण थोड़ी बहुत इनकम हुई होगी, वो अदर इनकम है, राइट। यही लग रहा होगा आप लोगों को। स्वामी तेजस्वी कृषिका दीक्षा प्रगति आशी, यही लग रहा होगा ऑब्वियसली, यस स्वामी यस कह रही है, ठीक है, ऑब्वियसली बात है, यस सबको यही लग रहा है, ठीक है। आ, नहीं दोस्तों अब ध्यान से सुनिएगा कॉन्सेप्ट, ठीक है। पेपरों के साथ जितने मैंने अभी तक आपको पहले छह महीने में कॉन्सेप्ट बताए हैं, पेपरों के साथ तकरीबन उतने ही कॉन्सेप्ट में दस पेपरों के साथ भी बताऊंगा, ठीक है। ये सब चीजें क्लास में डिस्कस नहीं हो पाएंगी, ये सब चीजें ऐसे ही डिस्कस होंगी। सेल ऑफ स्क्रैप आप लोगों ने बचपन में देखा होगा, टेंथ क्लास में आपके कोर्स में था, और मतलब जिसके पास लखमीर सिंह मंजीत कौर वाली बुक थी उसका उसमें डायग्राम भी था कि जब भी आप पेट्रोलियम बनाते हो तो आपके पास आपका एक बाय प्रोडक्ट होता है उसका वैसलिन, याद है किसी को? जब भी आप पेट्रोल बनाते हो तो वैसलिन उसका बाय प्रोडक्ट होता है, है? नाइस, तीन चार बच्चों को याद है, बाकी कह रहे हैं हमने कॉमर्स लिए, ठीक है, नाइस, काफी बच्चों को याद है, ठीक है। तो एक बात बताओ, क्या वो वैसलिन को ऐसी फेंक देता होगा या उसे भी बेचता होगा? फेंक देता होगा के लिए एफ लिख दो, बेच के लिए बी लिख दो। क्या वो उसको बेच देता हो, क्या उसे फेंक देता होगा या बेचता होगा? ऑब्वियसली बात है उसे बेचता होगा, फेंकेगा क्यों, ठीक है। वैसलिन हम यूज भी करते हैं, ठीक है। तो एक बात बताइए, सेल ऑफ स्क्रैप, अब आप समझ गए सेल ऑफ स्क्रैप का कॉन्सेप्ट है कि जो मेरा बाय प्रोडक्ट है मैं उसे बेच रहा हूं। अब बताओ ये मेरे लिए सेल्स है या अदर इनकम है, एस है या ओ है? ऑब्वियस सी बात है मेरे लिए एस है, ऑब्वियस सी बात है मेरे लिए सेल्स है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जरा, सेल ऑफ मिसलेनियस आइटम्स, ठीक है, sale other income, can I have some answers please? Sale other income, सबके सब अदर इनकम कह रहे हैं, नाइस नाइस, ठीक है। दोस्तों आप बताना, मैं एक एग्जांपल रख रहा हूं आपके सामने। आपके पास एक, एक, एक स्टेशनरी है, ठीक है। स्टेशनरी का मेन काम क्या होता है? किताबें बेचना, बुक्स बेचना, पेंसिल्स बेचना, रजिस्टर्स वगैरह बेचना, ये उसका उनका मेन काम है। आपने कोचिंग सेंटर स्टार्ट करा और आपने स्टेशनरी वाले को ऑर्डर दे दिया, भैया मुझे एक बोर्ड चाहिए, वही जो व्हाइट बोर्ड जो होता है, एक बोर्ड चाहिए और मुझे दस कुर्सियां चाहिए, तो क्या आप खरीद के दे दोगे मुझे? तो मान लेते हैं आपने आसपास वाले स्टेशनरी वाले से बोला, उसने कहा ठीक है मैडम आप पैसे दे दो मैं आपको दे दूंगा। तो उसने क्या करा, ऑर्डर में उसने वो सामान को पैसे आपसे लिए, सामान वगैरह सब अरेंज आपको करवा दिया। क्या वो स्टेशनरी वाले के लिए सेल्स है, यस और नो?
क्या वो स्टेशनरी वाले के लिए सेल्स है? दिमाग लगाइए दोस्तों, क्या वो स्टेशनरी वाले के लिए सेल्स है? यस और no? Come on guys everybody, yes obviously वो सेल्स है उसके लिए। तो एक होता है सेल ऑफ मेन आइटम, एक होता है सेल्स ऑफ मिसलेनियस आइटम। तो जो भी आपका मेन आइटम है वो तो सेल है ही। अरे पलक कितना रिपीट करूं, आ, पलक मैंने बस ये बोला है बेटा कि, अम, सेल ऑफ मिसलेनियस आइटम मतलब कि जो आप छोटे मोटे अपने प्रोडक्ट, जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया था स्टेशनरी का, तो अगर आप स्टेशनरी में जाके बोर्ड और, अ, अगर आप चेयर्स वगैरह खरीदते हैं तो वो भी उसके लिए सेल्स कंसिडर की जाती है पलक, ठीक है, ठीक है बेटा। तो सेल ऑफ मिस, तो दो टाइप के सेल्स होते हैं, एक, एक होता है आपका मेन सेल, जैसे वो बुक्स वगैरह बेचते हैं जो उनके पास होता है जो stock, that is main sales, और एक होता है sale of miscellaneous item. Sale of miscellaneous item दोस्तों सेल्स है कि अदर इनकम है? Sale of miscellaneous items, obviously बात है ये भी आपका सेल्स है। पलक समझ गए बेटा? सेल सेल सेल, ठीक है। हाँ पलक शायद आपको दिख, यस सर। उसके बाद रिफंड ऑफ इनकम टैक्स, सुनो सुनो सुनो, आपके लिए सेल है, अदर इनकम है, या इनमें से नन है, इन दोनों में से कोई होता ही नहीं है। Refund of income tax sale है, अदर इनकम है, या नन ऑफ द अबव है? Okay, other income, other income, अच्छा जी ठीक है दोस्तों, ये नन ऑफ द अबव है, ठीक है। अब सुनिए क्या होता क्या है रिफंड ऑफ टैक्स। मैंने सरकार को ज्यादा टैक्स पे कर दिया, बाद में मुझे पता चला कि यार मुझे तो टैक्स इतना पे करना ही नहीं था, एक लाख मैंने पे कर दिया, मेरे अस्सी हजार पे करने थे, तो जो बचे हुए बीस हजार है वो मैं सरकार से वापस लूंगा। तो एक बात बताओ, वो मेरे लिए इनकम है या एक्सपेंस का कम होना है? इनकम के लिए आई लिख दो, एक्सपेंस का कम होने के लिए ई लिख दो। वो मेरे लिए इनकम है या एक्सपेंस का कम होना है? ठीक है, तो इजंट इट वेरी ऑब्वियस कि रिफंड ऑफ इनकम टैक्स जो है वो भी आपकी इनकम नहीं है, ठीक है। Last is interest on time deposits. Obviously दोस्तों जो भी आप लोगों ने एफडी वगैरह करा रखी है उसका अगर आपको इंटरेस्ट मिले वो आपके लिए अदर इनकम्स है, तो ऑब्वियसली द आंसर इज 22,000, ठीक है। सर अगर रिफंड की जगह रिटर्न, बेटा जी रिटर्न, uh, ऑफ इनकम टैक्स कुछ होता नहीं है, ठीक है स्वामी, रिटर्न ऑफ इनकम टैक्स कुछ होता नहीं है, इनकम टैक्स का हमेशा रिफंड आता है बेटा, ठीक है, रिटर्न ऑफ इनकम टैक्स होता नहीं है कुछ, ठीक है स्वामी, ओके तो लिख दे बेटा, चलो कोई बात नहीं, ठीक है। अच्छा सर इनकम टैक्स का कुछ पैसा वापस मिलता है ना? अच्छा किसने बोला बेटा?
बेटा मैं आपको चलो एक पर्सनल एग्जांपल देता हूँ। 2014 में मेरा एक चालीस हजार का रिफंड आना था, ठीक है। मैंने 2014, 2015, 2016, 2017, चार साल मैंने उसके लिए एप्लीकेशंस भरी बहुत सारी, मुझे मिला ही नहीं आज तक, आज तक नहीं मिला। इक्कीस साल स्टार्ट हो गया। तो आप समझ गए, एक बार जो सरकार के पास पैसा चला जाता है ना, वापस नहीं आता, ठीक है। वैसे भी चौदह के बाद मोदी गवर्नमेंट आ गई थी, मुझे विश्वास ही नहीं था कुछ, खैर ठीक है। तो समझ गए बेटा, तो रिटर्न इनकम टैक्स का कोई पैसा वापस नहीं आता बेटे, नहीं आता, कभी नहीं आता। आगे बढ़ते हैं जरा। इसके बाद शिवेन चौक मत यार, सीरियसली फोर्टी टू थाउजेंड समथिंग का था, आज तक नहीं मिला, कोई बात नहीं। अगला है thirty third, bank overdraft and cash credits are part of cash and cash equivalent. True false, ये पार्शली ट्रू या कांट से नहीं हो सकता, ट्रू या फॉल्स, टी है या एफ है, जल्दी बताओ। Bank overdraft cash credit true है कि फॉल्स है? अरे बैलेंस शीट तो पड़ी थी, उसमें तो देखा ही होगा तुमने। Bank overdraft cash credit cash and cash equivalent का पार्ट है, ट्रू और फॉल्स? बच्चे वेट कर रहे हैं दूसरों के, अबे कोई तो एक लिख दो, बाकी बच्चे फॉलो कर लेंगे। Bank overdraft cash credits are treated as cash and cash equivalents, true और फॉल्स? चलो किसी ने तो जवाब दिया, ठीक है स्वामी, ट्रू और फॉल्स? Um, ठीक है, एक ट्रू आ गया, एक फॉल्स आ गया, क्रेडिट होता है, ट्रू और फॉल्स? कृषिका ट्रू बता रही है, वो फॉल्स बता रही है, ठीक है, true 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 true. दोस्तों एक दिमाग लगाओ थोड़ा सा। पहली बात आपको कैश क्रेडिट पता नहीं है, कोई बात नहीं। बैंक ओवरड्राफ्ट का डेबिट बैलेंस होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है? बैंक ओवरड्राफ्ट का डेबिट बैलेंस होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है? बैंक ओवरड्राफ्ट इलेवेंथ क्लास में कैश बुक में पढ़ा होगा। बैंक ओवरड्राफ्ट, हाय कितनी स्लो चल रही है क्लास। अब ऐसे ऐसे नहीं कर पाओगे खत्म भाई, पेपर कैसे खत्म करोगे जल्दी बताओ। बैंक ओवरड्राफ्ट का डेबिट बैलेंस होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है? क्रेडिट बैलेंस होता है, तो इतना क्यों गुस्सा दिलवा रहे हो, ठीक है। तो ऑब्वियस ही बात है, क्या वो कभी भी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट हो सकता है? कभी नहीं हो सकता, ठीक है, ऑब्वियसली इट इज फॉल्स। और ये क्या होता है, ये शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स होती है। क्या होती है ये? शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स होती है, ठीक है। पढ़ा नहीं क्या? बैलेंस शीट नहीं पढ़ी क्या बेटा?
बैंक ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट आपकी शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स होती है, ठीक है? करंट लायबिलिटी के अंदर चार हेड्स आते हैं ना short term borrowings current liabilities other current sorry trade payables other current liabilities short term provisions ये चार होते हैं आपके पास। तो bank overdraft is a part of short term borrowings और कैश क्रेडिट भी सेम चीज़ होती है। बैंक ओवरड्राफ्ट कैश क्रेडिट एक ही बात है, ठीक है? ऑब्वियसली इट इज फॉल्स चलो तो तीन में से अभी तक आप लोगों के सिर्फ़ मैं कह रहा हूँ एक या दो ही क्वेश्चन सही हुए होंगे। चलो कोई बात नहीं फॉल्स कितने बच्चे कितने बच्चों ने फॉल्स लिखा था? एक बार एफ़ लिख दो। एफ़ फॉर फॉल्स कितने बच्चों ने फॉल्स लिखा था? ओके चार, पाँच, छह बच्चों ने लिखा था। हाँ तो तुम जब मैंने अभी पूछा ट्रू फॉल्स तो बोलते क्यों नहीं हो? डर क्यों रहे हो? मैक्सिमम क्या होगा? गलती तो होगी। चलो कोई नहीं। असर्शंस और रीजंस के क्वेश्चंस हैं, ठीक है? मैंने लिखा था। नाइस है बेटा शिवेन, तू तो चैंप है यार, ठीक है? Thirty four thirty five assertion reason के क्वेश्चन है, ज़्यादा दिमाग मत लगाना। असर्शन पढ़ो, सुनो सुनो मेरी बात सुनो, असर्शन पढ़ो, बस ये ट्रू फॉल्स का खेल है, या तो ट्रू होगा या तो फॉल्स होगा। रीजन पढ़ो या तो ट्रू होगा फॉल्स होगा, दोनों अगर ट्रू हो जाए तो देखना क्या इनके बीच में कोई रिलेशन है कि नहीं है। बहुत सिंपल सी बात है, ये असर्शन रीजन क्वेश्चन आप लोगों ने देख भी रखे होंगे। चलिए दोस्तों शाबाश, thirty four thirty five, just giving you a minute, everybody please, just giving you a minute. बहुत कुछ आपको इन पेपर से बहुत कुछ सीखने को मिलेगा दोस्तों, जल्दी से बी कॉन्फिडेंट, ज्यादा दिमाग मत लगाओ, बहुत सिंपल से क्वेश्चंस हैं और जल्दी करो, नीचे वाले क्वेश्चन थोड़े से बड़े क्वेश्चंस हैं। असर्शंस एंड रीजंस होने के बाद डन लिख दीजिएगा दोस्तों। निशांत तू है क्लास में? ऋषा ठीक चल रहा है बेटा? यश आर्यन ठीक चल रहा है भाई? यस सर। अनन्या तुम्हारे बैच में मैंने वो वाला गलत बता दिया था, वो मुझे तुम्हारे बैच में मंडे को ठीक करवाना है। मैं अभी फ्लो फ्लो में, हाँ मैंने भी फ्लो फ्लो में उसका आंसर गलत बता दिया था, मुझे आपके बैच में ठीक करवाना है। मैं सोच रहा था कल एक मैसेज ड्रॉप कर दूँ आप लोग के ग्रुप में, लेकिन फिर मैंने कहा कि भाई क्लास में बताएँगे, आधे बच्चों को समझ ही नहीं आएगा। ठीक, कोई बात नहीं निशांत, ठीक है अनन्या, उस वाले का फॉल्स है थर्टी थर्ड का। चलो चलो जल्दी करो बेटा, शाबाश।
हेलो, अबे बहुत छोटे, छोटा पॉइंट है यार। हाँ मुझे पता हो सकता है शायद तुम्हें बोनस शेयर्स के बारे में नहीं पता, उसके बारे में एक्सप्लेनेशन दूंगा मैं आज आपको, ठीक है? करो, दिमाग लगाओ। ए बी सी डी आपको यहां पर दे रखा है, ये चार है असर्शन रीजन के, मतलब क्या क्या ए बी सी डी के हिसाब से सोचना है। क्वेश्चंस नीचे हैं, ठीक है, डन। कम अबे दस बच्चे डन करो कम से कम, थर्टी फोर थर्टी फाइव दोनों। <sighs> ओके आइए थर्टी फोर देखते हैं, थर्टी फोर देखते हैं। Ten percent debenture issued on एक October, redeemable on thirtieth July two thousand twenty, are shown in the long term borrowings in the balance sheet. True or false? जल्दी बताओ यार, जवाब ज्यादा टाइम मत लगाना, टी लिखो या एफ लिखो, जल्दी बताओ, ट्रू फॉल्स। फर्स्ट अक्टूबर से लेकर थर्टी फर्स्ट जुलाई तक का है, long term borrowings, long term borrowings मैंने शो कर रखा है, ट्रू और फॉल्स? जवाब जवाब जवाब। स्वामी आशी देव्यांशी ने ट्रू बोला है, नहीं नहीं देव्यांशी ने तो फॉल्स बोला है भाई। स्वामी, अरे अच्छा देव्यांशी ने ट्रू और फॉल्स दोनों बोले, नाइस। जवाब जवाब जवाब। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, इट्स ऑल अबाउट कॉन्फिडेंस। अगर आप लोग सिर्फ इसको अप्लाई, अ, इसको करते हो लेकिन आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, तो आप एग्जाम में ना कॉन्फिडेंस को कैरी नहीं करोगे। It is all about confidence, ठीक है, मैं आपको ऑनेस्टली बता रहा हूँ, it is all about confidence. आप में से कई बच्चों को मैं ऑन, ऑफलाइन बुला लूंगा अगर आप लोग जो है जवाब वगैरह प्रॉपरली नहीं दे दोगे तो, क्योंकि भैया मुझे तो देखना ही है ना कि आप लोग क्या कर रहे हो। जल्दी, इतना बोलने के बाद एक दो बच्चे रिप्लाई कर रहे हैं, नालायक बच्चे। शिवेन जवाब दे जल्दी से, आयुष्मान जवाब दे, ऊपर वाला ट्रू फॉल्स, सिंपल सा लड्डू सा क्वेश्चन है भाई, गधो फॉल्स है ये, पता नहीं क्या ट्रू ट्रू लगा रखा, पता नहीं क्या सच्चाई दिख रही है तुम्हें इसमें। अब एक बात बताओ, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स जो होती हैं वो कितने महीने से ज्यादा की होती हैं, बताओ। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स जो होती हैं वो कितने टाइम पीरियड से ज्यादा की होती हैं, एक साल से ज्यादा की। अब फर्स्ट अक्टूबर 2019 से लेकर 30 जून 2020 तक क्या हो गए क्या 12 महीने? जल्दी बताओ क्या हो गए 12 महीने? नहीं हुए ना, तो क्या आप इसे लॉन्ग टर्म में शो कर सकते हैं क्या? क्या लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म? एल है कि एस है? ये वाले जो डिबेंचर्स हैं ये एल है कि एस है बेटा? शॉर्ट टर्म है ना, तो ट्रू है कि फॉल्स है? सिंपल, मतलब इतना मुश्किल सवाल थोड़ी था ये तो। नीचे वाला तो किया ही नहीं होगा तुम लोगों ने, नीचे वाला तो पूछूंगा ही नहीं मैं आप लोगों से, खुद बता दूंगा। जल्दी बताओ ऊपर वाला ट्रू है कि फॉल्स है?
चलो फॉल्स, ठीक है। उसके बाद an amount of loan due for a pay, uh, due for a period of 12 months on the date of the balance sheet is treated as part of short term borrowings. True or false? True or false? जो 12 महीने से कम होता है उसे शॉर्ट टर्म, ऑब्वियस सी बात है ट्रू, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है ट्रू। तो ए फॉल्स है, एफ ट्रू है, तो आंसर ऑब्वियसली इज इसका सी, ठीक है। ये रहा, uh, assertion is false, reason is true, ठीक है। तो ए, बहुत सिंपल से हैं भाई, बहुत सिंपल से हैं असर्शन रीजन, दिमाग लगाना पड़ेगा लेकिन आपको, ठीक है, दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। चलो आगे बढ़ते हैं जरा, ठीक है। अच्छा, हो सकता है कितने बच्चों ने ऐसा सोचा था, हो सकता है कई बच्चों ने ये सोचा हो कि यार 1 अक्टूबर 2019 से 30 जुलाई है, लेकिन पीरियड तो 31 मार्च को खत्म हो रहा है, तो इसलिए इस साल तो रिडीम नहीं हो रहा ना, तो इसलिए हम लोगों ने इसे लॉन्ग टर्म सोचा है। कितने बच्चों ने ये सोचा था? मतलब क-, काफी बच्चे ऐसा सोचते हैं, ठीक है। आपको टाइम पीरियड के हिसाब से नहीं सोचना है, क्योंकि सोचो ना, अगर मैंने आप लोगों से 30 मार्च को मैंने पैसे ले लिए और मैंने आपसे कहा कि मैं आपको 15 अप्रैल को पैसे लौटा दूँगा, तो बताओ लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म है? ये एल है कि एस है? 30 मार्च को मैंने आपसे पैसे लिए और मैं आपको 15 दिन में पैसे लौटा दूँगा, तो ये लॉन्ग टर्म है शॉर्ट टर्म है बेटा? शॉर्ट टर्म है ऑब्वियसली, तो ऑब्वियसली ये शॉर्ट टर्म है ना, लेकिन आप तो ये पैसे तो मैं आपको अगले टाइम पीरियड में दे रहा हूँ, तो that is not important when, when is your year ending, right? That is not important to you. चलो आगे बढ़ते हैं जरा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं आपको जरा इशू ऑफ, uh, बोनस शेयर्स के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं। भाइयों बहनों ध्यान से सुनिएगा। बोनस शेयर्स क्या होता है कि जब आप अपने रिजर्व्स एंड सरप्लस को शेयर कैपिटल में कन्वर्ट कर देते हैं उसे कहते हैं बोनस शेयर। और रिजर्व्स एंड सरप्लस में भी कौन सा वाला, जब आप अपने प्रॉफिट्स को, जब आप अपने प्रॉफिट्स को शेयर कैपिटल में कन्वर्ट कर देते हो बेटा, उसे कहते हैं बोनस शेयर्स। आप इसमें कुछ नहीं करते, आप अपने <coughs> प्रॉफिट्स को शेयर्स में कन्वर्ट कर देते हो, ठीक है। अब सुनो, क्वेश्चन कह रहा है इसका डेट इक्विटी रेशियो में क्या इंपैक्ट पड़ेगा। मैंने क्या बताया, प्रॉफिट आपका कम हो रहा है, शेयर्स आपके बढ़ रहे हैं। प्रॉफिट कम हो रहा है तो इक्विटी कम हो जाएगा, लेकिन शेयर्स भी आपके बढ़ रहे हैं तो इक्विटी प्लस भी हो जाएगा, ठीक है। तो इक्विटी तो वैसे का वैसा ही रहेगा और ऊपर वाले डेट में कोई इंपैक्ट नहीं आया। तो जो रेशियो पहले थी, बताओ जल्दी बताओ, पहली वाली और बाद वाली रेशियो सेम होगी कि डिफरेंट होगी?
पहली वाली और बाद वाली रेशियो बेटा सेम होगी तो ऐसे जवाब दिया करो ना। इतने अब तो इतने अच्छे अच्छे जवाब दे रहे हो, बीच में पता नहीं क्या ही तुम्हें सांप सूंघ जाता है। बहुत बढ़िया, सेम होता है, ठीक है, डिफरेंट नहीं होता, सेम होता है ये बिल्कुल, ठीक है दोस्तों। बस अब क्वेश्चन पढ़ लेते हैं जरा, ठीक है। तो अब जैसे ऊपर वाला क्वेश्चन था, ये वाला क्वेश्चन हुआ, जैसे कि बैंक ओवरड्राफ्ट वाला पॉइंट हुआ, जैसे कि यहाँ पर एक छोटा सा कॉन्सेप्ट हुआ, यहाँ पर बोनस इशू हुआ, तो आपको टेस्ट में मतलब अभी तक हमने क्या करा, मैंने आपको खाना बनाना सिखाया है कि देखो तड़का ऐसे लगाते हैं, इतना नमक डालते हैं, इतना प्याज, इतना सब कुछ ऐसे ऐसे करते हैं। अब मैं यहाँ पर हम लोग खाना बना रहे हैं एक्चुअली में, ठीक है। तो समझिए, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये, मतलब ये जो प्रैक्टिस जो सेशन चल रहा है फिलहाल आपका। Anyway, issue of bonus shares will not affect debt equity ratio, true false? Issue of bonus shares will not affect debt equity ratio, true, बिल्कुल अभी अभी डिस्कस किया था हमने, ठीक है। उसके बाद there is only one, uh, there is only a conversion of accumulated profits into share capital, true or false? There is only a conversion of profits into share capital, obviously बात है true, both of them are true और ये इससे related है, तो obviously answer would be A, both assertion reasons are true and, uh, R is the correct explanation of A, ठीक है। स्मार्टली, स्मार्टली दोस्तों, स्मार्टली काम करना है, ठीक है। अब जो अगला क्वेश्चन है वो आपका यहां से स्टार्ट हो रहा है, यहां तक है, और उसके बाद यहां पर भी क्वेश्चन कंटिन्यूड है ऊपर भी, ठीक है। तो मैं इन द मीनवाइल में ये सब कूड़े को मैं हटा दूंगा। इसके बेसिस पे आपको 36 से लेकर आपको 40 तक क्वेश्चंस सॉल्व करने हैं दोस्तों, ठीक है। इतना बता देता हूं, 36 में ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो के चारों ऑप्शंस नहीं है, ठीक है। क्या ऑप्शंस है वो आपको देखने हैं। जस्ट स्टार्ट द क्वेश्चन बेटा, ठीक है। I am giving you what 3 और 4 मिनट्स, जल्दी से करिए। आसान क्वेश्चन है, कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन है, जल्दी करिए दोस्तों, कोई गायब मत होना भाई। 36 to 40.
Thirty six to forty दोस्तों। इफेक्टिवली बताऊं, ये ऊपर वाला पैराग्राफ भी बेकार ही है, क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हुआ है। गिवन योर हंड्रेड परसेंट बेटा। दो तीन इंपॉर्टेंट अच्छी बातें मुझे आपको बतानी है, तो जल्दी जल्दी खत्म करो। चलो बेटा शाबाश, खत्म करो। थर्टी सेवेंथ बहुत आसान क्वेश्चन है, थर्टी एट्थ आसान है, थर्टी नाइन्थ आसान है, फोर्टी भी आसान है। जल्दी से खत्म करो बच्चे।
अच्छा एक काम करें, क्वेश्चन, अ, मतलब साथ में डिस्कस, अभी आपको मोर और लेस आपको आइडिया हो जाएगा, क्वेश्चन साथ में करें, मैं आपसे एक एक करके पूछता रहूँगा, ठीक है, साथ में करें। Thank you ma'am. चलो साथ में कर लेते हैं। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं दोस्तों, एक मिनट के लिए मैं आपका टाइम लेना चाहूँगा, मुझे एक मिनट, पूरे एक मिनट चाहिए मुझे आपका। एवरीबॉडी एक बार होना आप यहाँ पर, एक बार यस नो जवाब दे दो। क्वेश्चन करते रहना, अभी मैं आपको मौका दूँगा क्वेश्चन करने का, होना यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना यार। देखिए मुझे किसी से कोई दुश्मनी नहीं है, मैं बस मेरे पास जो बारहवीं क्लास के जो 125 130 स्टूडेंट्स हैं मेरे पास, मुझे उनसे बहुत लेना देना है, ठीक है। मुझे, मैं चाहता हूं उन बच्चों के जिन्होंने मेरे पे ट्रस्ट किया है, जो कंसिस्टेंटली मेहनत करने हैं, आपका रिजल्ट आना चाहिए, ठीक है। और मैं आपको गलत ट्रैक पे नहीं डाल सकता। दोस्तों देखिए, मेरी वाली जो आपके पास जो मेरी जो ग्रीन वाली जो बुक है वो मेरा फोर्थ एडिशन है, उसके बाद भी हर पांचवें पेज पे उसमें गलती है, मानते हो नहीं मानते, यस और नो, हर पांचवें छठे पेज में उसमें गलतियां हैं, मैं खुद एडमिट करता हूं उस चीज को, ठीक है। चौथा एडिशन है वो मेरा, और मैं अपनी बुक्स को खुद ब खुद लिखता हूँ, खुद एडिट करता हूँ, सब कुछ मैं करता हूँ, तब भी गलतियां रह जाती हैं, ठीक है। जैसे ही ये सैंपल पेपर का आया था कि हाँ भाई इस साल एमसीक्यूज वगैरह होंगे, सारी की सारी जो बुक मेकिंग कंपनीज है उन्होंने सोचा होगा चल भाई कहीं से कैसा भी क्वेश्चन मिल जाए जल्दी से डालो और बुक बना के सेल करना स्टार्ट कर दो। मैंने भी सोचा था बुक बनाऊं, लेकिन फिर मुझे लगा कि यार मतलब बहुत खर्चा हो गया था, तो इसीलिए मैंने नहीं इस साल, अ, एमसीक्यू वाली बुक मैंने नहीं बनाई। बट स्टिल मैं आपको कम से कम पंद्रह एमसीक्यूज मैं आपको दूंगा, मतलब पंद्रह पेपर्स मैं आपको दूंगा, ठीक है। तो मैं आपको ये सब चीजें क्यों बता रहा हूं, क्योंकि देखो उन्होंने इतनी जल्दबाजी में बुक बनाई है और ये ऑब्वियसली पहला एडिशन है, तो इनमें गलतियां होंगी। आपके पास पांच सब्जेक्ट्स हैं, कम से कम आपने पांच सब्जेक्ट के पांच, अम, हर सब्जेक्ट का एक सैंपल पेपर खरीद रखा होगा। ज-, सच्ची बताइए दोस्तों, क्या आपको सारे सब्जेक्टों में सैंपल पेपर में गलतियां मिली है कि नहीं मिली? हर सैंपल पेपर में कह रहा हूं कम से कम तीन या चार गलतियां मिली है कि नहीं मिली? सच्ची बताओ दोस्तों, मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोल रहा, सच्ची बताओ, यस और नो, बिल्कुल मिली होंगी, बिल्कुल मिली होंगी, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, आपने स्कूल के टीचर्स को देखा है, वो उन गलतियों को जस्टिफाई कर देती हैं और वो सही भी करवा देती हैं, मतलब कि हाँ भाई ये गलती नहीं है, ये एकदम सही है। देखा है आप लोगों ने कभी? आप लोगों ने ऐसा अगर स्कूल वालों से अगर आपने पूछा हो कि ये क्वेश्चन कैसा हुआ, वो जस्टिफाई भी कर देंगी।
भाई बिल्कुल मत, मैं, मैं भाई टी आज ही हुआ है ऐसा, बहुत बढ़िया पला, ठीक है। हम टी एस ग्रेवाल दिखा दो मैम को, ठीक है, यही स्क्रीन हर बार यही सीन है। अब टी एस ग्रेवाल दिखा, देखो मैम इसमें तो ऐसा दे रखा है कि नहीं नहीं टी एस ग्रेवाल गलत है, सैंपल पर कभी गलत नहीं हो सकते। इतने कॉन्फिडेंटली वो बोलते हैं भाई साहब कॉन्सेप्ट बिगड़ जाता है बच्चे का। क्यों? क्योंकि टीचर कभी गलती नहीं मानती है टीचर, ये एक फैक्ट है दोस्तों, कभी गलती नहीं मानेंगी टीचर्स, ठीक है। जो सैंपल पेपर उनको ऐसा लगता है कि भैया हमने ही बनाई है, हम कभी गलती नहीं मानेंगे अपनी, ठीक है। तो मैं इसलिए कह रहा हूं मेरे साथ आपको कम से कम नहीं तो मैं 10 पेपर अब से हर दिन हम लोग पेपर्स ही सॉल्व करेंगे जब तक हम लोग, हम लोगों को 100% कॉन्फिडेंस नहीं आता। मुझे पता है कॉन्फिडेंस की कमी होगी, सर इतनी मेहनत कर रहे हैं उसके बाद भी 30, 32, 33 आप आते हैं, बस हमारे हम लोगों की पांच छह, पांच छह गलती फालतू की हो जाती है, ऐसी सब फीलिंग्स आ रही होंगी आपके अंदर। बिल्कुल टेंशन मत लो। 15 पेपर, 15 तो ज्यादा कह रहा हूं मैं, कम से कम 10 से 12 पेपर्स मैं क्लास में सॉल्व करवाऊंगा, हम दोनों साथ सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके लिए आपको कंसिस्टेंटली आना पड़ेगा, चाहे प्री बोर्ड हो, चाहे प्रैक्टिकल हो, चाहे फलाना ढिमकाना कुछ भी हो, आपको कंसिस्टेंटली आना है और आपको पेपर देना है मेरे वाले, क्योंकि सैंपल पेपर्स में, अलग-अलग सैंपल पेपर्स में गलतियां हो सकती है, मैं खुद कह रहा हूं आपको, उन गलतियों को कहाँ लेकर जाओगे, ठीक है। तो मेरे साथ पेपर सॉल्व करो और बस यही रिक्वेस्ट है, ठीक है। एक मार्क भी फालतू में नहीं हमें खर्च करना अपना, ठीक है। आइए जरा समझते हैं। और स्कूल वाले भाई साहब करवा देते हैं ठीक कि हाँ भाई यही ठीक है, कैसे ठीक है बस हमें नहीं पता, यही ठीक है। एनीवे लेट्स स्टार्ट, ठीक है। ध्यान से समझिएगा दोस्तों, ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन में दे रखा है हमें शेयर कैपिटल दे रखा है 10 लाख रुपए का। चलिए जी ठीक है। पहली बात, अब जैसे क्वेश्चन ही देख लो भाई, ये क्वेश्चन गलत है बट ये, और स्कूल वाले करवा देंगे ऐसे ठीक कि हाँ भैया ऐसे ऐसे करके जुगाड़बाजी करके ठीक करवा देंगे, लेकिन ये क्वेश्चन ही गलत है दोस्तों, ठीक है। सोल्यूशन मतलब जो ऑप्शन वो सारे गलत है। शेयर कैपिटल 10 लाख का है, 12% डिबेंचर्स जो हैं वो है आपके पास 4.5 लाख के। उसके अलावा करंट एसेट्स दे रखा है मुझे छह लाख का, और करंट लायबिलिटी मुझे दे रखा है 2,90,000 का। जल्दी दोस्तों 3-4 मिनट में सारे क्वेश्चन डिस्कस कर लूंगा मैं आपके साथ, ठीक है। उसके बाद दे रखा है that it's credit revenue from sales, revenue from, uh, वो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन सेल्स होता है, ठीक है। तो आपको क्रेडिट सेल्स आपको दे रखी है 4 लाख रुपए, cash sales were 75% of credit sales, इसका मतलब कैश सेल्स आपको दे रखी है 3 लाख रुपए, और cost of revenue from operation is 1,80,000, इसका मतलब सीओजीएस आपको दे रखा है 1,80,000, ठीक है। It's cost of revenue from operation is 1,80,000, आपको सीओजीएस दे रखा है 1,80,000। मुझे पहले बताना है gross profit ratio, gross profit ratio तक gross profit upon net sales into 100। Gross profit क्या होता है? Sales minus CO.
सेल्स है टोटल सात लाख का, सात लाख माइनस एक लाख अस्सी हजार अपॉन सात लाख, सेल्स माइनस सीओजीएस इज ये। आप इसको सॉल्व करोगे ये आएगा 5.2 लाख अपॉन 7 लाख इंटू 100। ऑब्वियसली ये जो है इन चारों में से आप ऑप्शन नहीं आ सकते क्योंकि ऑब्वियसली इसका आंसर 60 या 70% के आसपास है। ये चारों के चारों गलत ऑप्शन है, ठीक है। पहला, पहला क्वेश्चन आपका हो गया। ये रहा सेल्स आपके पास, ये रही आपके पास सीओजीएस, सेल्स में से सीओजीएस माइनस कर दोगे जीपी आ जाएगा। How many of you did it correctly? मतलब ऑप्शन ये सब छोड़ो, how many of you did it correctly दोस्तों कि हाँ पांच लाख बीस का सीओजीएस है अपॉन नेट सेल्स। बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया, ठीक है, बहुत बढ़िया, नाइस। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं मैं इसको, अरे यार ये क्यों मिटा दिया, एक मिनट बेटा जी, करंट लाइबिलिटी दे रखी है मुझे कितनी, आ, कितनी थी, 2.9 लाख, सेल्स मुझे दे रखा है 7 लाख, सीओजीएस मुझे दे रखा है 1,80,000, ठीक है। Question is which of the following effect might help improve the gross profit ratio of the company? कौन सी चीज ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो को इंप्रूव करेगी? सुनो सुनो सुनो, सेल्स में से मैं सीओजीएस माइनस करता हूं, जीपी आता है, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस माइनस करता हूं, इनडायरेक्ट इनकम प्लस करता हूं, ईबीआईटी आता है, माइनस करता हूं, इंटरेस्ट ईबीटी आता है, माइनस करता हूं, टैक्स ईएटी आता है। यही होता है ना। सबसे पहली बात, इंक्रीजिंग इन सेलिंग प्राइस, क्या जीपी को इंक्रीज करेगा? यस और नो। अगर मैं सेलिंग प्राइस को बढ़ा दूं तो क्या वो मेरे जीपी को इंपैक्ट करेगा? यस और नो। क्या वो जीपी को इंप्रूव करेगा? यस और नो। जल्दी बताओ भाई, 3-4 मिनट बचे हैं मेरे पास, जल्दी बताओ। अगर मैं अपनी सेलिंग प्राइस बढ़ा दूं क्या, क्या जीपी बढ़ेगा? ऑब्वियसली बात है यस, ऑब्वियसली यस, ठीक है, एक minute, obviously yes, okay. Reduction in income tax, अगर मैं इनकम टैक्स की वैल्यू घटा दूं, अगर मैं इसकी वैल्यू नीचे जो टैक्स होता है इसकी वैल्यू अगर मैं घटा दूं तो क्या इसका कोई जीपी में कोई इंपैक्ट पड़ेगा? नीचे वाली चीज को घटा दूं क्या जीपी में कोई इंपैक्ट पड़ेगा? नहीं। Reducing the selling price, selling price कम करने से क्या जीपी बढ़ेगा? सेलिंग प्राइस कम करने से क्या जीपी बढ़ेगा? ऑब्वियस सी बात है नो। चार्जिंग ग्रेटर डेप्रिसिएशन, ज्यादा डेप्रिसिएशन चार्ज करने से क्या मेरा जीपी बढ़ेगा? ज्यादा डेप्रिसिएशन चार्ज करने से, ऑब्वियस सी बात है no, answer is only A. क्या थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन का क्या पैराग्राफ से कोई रिलेशन था? थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन का क्या पैराग्राफ से कोई रिलेशन था? कोई रिलेशन नहीं था। कुछ एक क्वेश्चन ऐसे भी होंगे, ठीक है, कॉमन सेंस वाले क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जरा, थर्टी एट्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। एक बार मैं मिटा दूं जरा इस वाले पार्ट को, ठीक है। थर्टी, एक मिनट, एक मिनट, हाँ, थर्टी एट्थ क्वेश्चन की बात करते हैं जरा। आपको बताना है, अब यहाँ पर भी एक बहुत तगड़ी चीज, आप, आप समझो, एक क्वेश्चन पेपर में हमें इतनी नॉलेज मिली है दोस्तों, ऊपर से देखिए सब में बहुत सारी नॉलेज मिली है आज हमें, ठीक है। नॉलेज कह रहा हूं मैं भी, हद डीएवी का हूं ना बेटे, सॉरी, ठीक है। चल नेहा भी हंस रही है, ठीक है जी। अब सुनिए, working capital turnover ratio, working capital turnover ratio क्या होता है?
Sales upon average working capital. ठीक है बेटा, सेल्स कितना दे रखा है? सात लाख। वर्किंग कैपिटल कितना दे रखा है? Current assets minus current liability, छह लाख माइनस दो लाख नब्बे, तीन लाख दस हजार। ठीक है, ऑप्शन देख के बताओ जल्दी से, ऑप्शन क्या है? A B C D. Option देख के आंसर दो, कोई कैलकुलेटर नहीं यूज करेगा, ऑप्शन देख के बताओ। ए बी सी डी, जल्दी बताओ। ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। सात लाख अपॉन तीन लाख दस। यार अब तक तो यार बहुत टाइम हो गया यार, वाइब खत्म हो गई यार। बताओ गधों। अच्छा एक बात बताओ, क्या इसका आंसर डेसिमल्स में आएगा, मतलब गंदे वाले डेसिमल्स में आएगा या फिर राउंड ऑफ करके आएगा? इसका आंसर जो है वो डेसिमल्स में आएगा या फिर प्रॉपर आंसर आएगा, मतलब जैसे थ्री फोर फाइव सिक्स ऐसे करके प्रॉपर होगा? जल्दी बताओ, डेसिमल्स में आएगा। So obviously the answer is A B C D. बताओ भाई, obviously the answer is B, obviously. हमें क्वेश्चन ही नहीं करना, यहाँ तक करना। बच्चे क्या करेंगे, वो करेंगे सात लाख डिवाइडेड बाय थ्री पॉइंट वन लाख। ओए होए, अबे हमें नहीं करनी ऐसी पागलपंती। Two can not be the answer, two point five, three point two can not be the answer. Obviously the answer is two point two five eight. हाँ, अगर एक और आ जाता टू पॉइंट थ्री फाइव एट आ जाता तब तो मुझे करना पड़ता, बट स्टिल हम लोग यहाँ पर कॉमन सेंस लगाएँगे बेटा। ये सब छोटी छोटी ट्रिक्स है जो आपको पता चलनी चाहिए, ठीक है। अच्छा अच्छा यार एक बात बताओ, अगर हमारा वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो ज्यादा है तो हम बेटर काम कर रहे हैं, बेटर के लिए बी लिख दो या खराब के लिए के लिख दो। हम बेटर काम कर रहे हैं कि खराब काम कर रहे हैं? वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो अगर ज्यादा है तो हम बेटर काम कर रहे हैं कि खराब काम कर रहे हैं? ऑब्वियस बात है बेटर काम कर रहे हैं, ऑब्वियस बात है। आंसर बताओ इसका क्या है? A B C D. Over trading, under trading, इधर A B, none of these. Answer क्या है इसका? अगर हमारा वर्किंग कैपिटल टर्नओवर रेशियो ज्यादा है तो हम क्या कर रहे हैं? अब जल्दी बताओ। ए ओवर ट्रेडिंग कर रहे हैं। ओवर ट्रेडिंग मतलब ज्यादा काम कर रहे हैं, अच्छा काम कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। कॉमन सेंस है, कॉमन सेंस है। इस थर्टी नाइन्थ के लिए भी हमें, हमें इस पैराग्राफ की कोई जरूरत नहीं थी, कॉमन सेंस, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जरा। प्रोप्राइटरी रेशियो क्या होता है? Equity upon total assets. Equity कितना दे रखा है हमें? दस लाख। टोटल एसेट्स कितना दे रखा है? अच्छा क्या एक बात बताओ, क्या यहाँ से टोटल एसेट्स की वैल्यू निकल सकती है डायरेक्टली? क्या टोटल एसेट्स की वैल्यू निकल सकती है? कोई जाना मत भाई, दिवाली विश भी करना है मुझे आपको। क्या यहाँ पे टोटल एसेट्स की वैल्यू डायरेक्टली निकल सकती है? यस और नो? ऑब्वियसली बात है नो, नहीं निकल सकती शिवेन, कहाँ से निकल जाएगी? नहीं निकल सकती। लेकिन अगर हम बैलेंस शीट बनाएँगे तो आपको पता है लाइबिलिटीज और एसेट्स की जो वैल्यू है वो सेम होती है। तो लाइबिलिटी में दे रखा है, इक्विटी दे रखा है दस लाख का, डेट दे रखा है फोर पॉइंट फाइव लाख का, करंट लाइबिलिटी दे रखा है टू पॉइंट नाइन लाख का। क्या इसकी वैल्यू और एसेट्स की वैल्यू सेम होगी?
क्या इनका टोटल और एसेट की वैल्यू क्या सेम होगी? यस, तो ऑब्वियसली 17.4 लाख, दिस इज 17.4 लाख, तो 10 लाख अपॉन 17.4 लाख, आंसर इसका 0.57 है। तो फिर से ऑप्शंस सारे के सारे गलत हैं, ठीक है। आप ये मत कहना कि सर क्लोजेस्ट ऑप्शन लेंगे, क्योंकि एग्जाम में हमेशा ठीक ठाक क्वेश्चन आता है। दोस्तों आज मैंने आप लोगों के सामने एक पेपर करवाया है, आज मैंने आप लोग को एक पेपर करवाया है। आई बिलीव आपको ये चीज समझ आई होगी कि यार हमें इसी तरीके के सोचना है। कई बच्चे सोच रहे होंगे रेशो के हम 50 क्वेश्चन कर लेंगे, 100 क्वेश्चन कर लेंगे, काम हो जाएगा हमारा। नहीं होगा दोस्तों, हमें इस तरीके से कॉन्सेप्ट को पकड़ना है और फिर हमें अपने आप को डेवलप करना है। आपकी अगली क्लास जो है वो सीधा ट्यूसडे को होगी, एक हफ्ते की छुट्टी है, चिल मारो, इसमें मेरे तरफ से बिल्कुल मत पढ़ो। पढ़ना है तो मैं आपको दो पेपर दे दूंगा, उन दोनों पेपर्स को सॉल्व अच्छे से कर लेना, ठीक है। ऐसी थोड़ा थोड़ा टाइम निकाल के सॉल्व करना, आसान आसान से पेपर है। हर क्लास में, अब से हर क्लास में मैं आपके साथ इसी टाइप के मैं पेपर्स डिस्कस करूंगा। अभी मैं करूंगा सिर्फ, अ, पार्ट बी एनालिसिस वाला पार्ट मैं करूंगा, अ, उसके बाद अगले हफ्ते मैं आपके साथ पूरा पेपर डिस्कस करूंगा, ठीक है दोस्तों। Happy Diwali to everyone, please stay safe, अच्छे से करिएगा। हाँ, ये वाला पेपर ही पलक मैं सेंड करूंगा आपको, ठीक है। हैप्पी दिवाली बच्चों, bye, take care, see you, जय हिंद, बाय।